Hey guys, welcome to our channel Studio Adda और मैं हूं कोमल और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं bollywood की कुछ खास खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं।
Please subscribe to our channel.
भाईजान काफी दिनों से काफी ज्यादा चर्चा में चल रहे हैं और वो तो आपको पता ही है किस वजह से वो चर्चा में है। इसके दो रीजन है। पहला रीजन आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, दूसरा रीजन है उनके घर के बाहर जो फायरिंग हुई थी और salman khan को वहां पर जान से मारने की धमकी तक मिली है लॉरेंस बिश्नोई की तरफ से, और उस केस में अभी चार पांच लोगों की गिरफ्तारी भी हो चुकी है, अभी और भी बाकी है। पुलिस की तरफ से ये माना जा रहा है कि इसमें आठ नौ या फिर दस लोगों का हाथ है। तो भाई अब देखते हैं कि उस केस में आगे क्या होगा। आज की हमारी video होने वाली है मूवी के ऊपर, sikandar movie. इसके अंदर भाई काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स आ रही हैं जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में चल रही है। भाईजान ईद पर जब इन्होंने इसकी रिलीज़ डेट अनाउंस की थी और बोला था कि अगली ईद तक हम इसको कर देंगे रिलीज़, तो उसके बाद से लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइट हो गए हैं इस मूवी को देखने के लिए। और पिछले कुछ दिनों से इसमें कास्ट को लेकर भी काफ़ी अपडेट्स आ रही है, जैसे कि हमने देखा था पिछले कुछ दिनों में रश्मिका मंदाना, उनका नाम सामने आया था और वो इस मूवी का हिस्सा है। और अभी एक और एक्ट्रेस इस फिल्म से जुड़ गई है, तो चलिए जानते हैं और मैं आपको बताती हूँ कि वो एक्ट्रेस कौन है। तो लास्ट तक हमारे साथ इस video में बने रहें और अगर आपको ये video पसंद आए तो उसको Like Share कर देना और हमारे चैनल को Subscribe कर देना। So hello and welcome guys, मैं हूं कोमल और स्वागत है आपका Studio Adda पर। तो भाई आज की हमारी जो अपडेट है वो sikandar movie पर है, salman khan की मूवी। इसमें जिस एक्ट्रेस का नाम अभी सामने आ रहा है वो है Kareena Kapoor. तो भाई Kareena Kapoor भी काफ़ी दिनों से काफ़ी चर्चा में हैं। उन्होंने हाल ही में अपनी हिट मूवी दी है क्रू, वो भी लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। उससे पहले उनकी मूवी आई थी जाने ना, उसमें उनकी एक्टिंग को लोगों ने बेहद पसंद किया और उनकी उस एक्टिंग के लिए काफ़ी तारीफ भी मिली है उनको। और अभी फ़िलहाल कुछ दिन पहले ये भी अपडेट थी कि वो रॉकिंग स्टार यानी कि यश, उनके साथ में उनकी टॉक्सिक मूवी में काम करने वाली है, वहाँ पर वो उनकी बहन का किरदार निभाने वाली है। लेकिन भाई Kareena Kapoor ने उस मूवी को करने से इनकार कर दिया है। उन्होंने बोला है कि उनके पास उस शूट के लिए टाइम नहीं है, वो टाइम नहीं निकाल पा रही हैं अपने बिजी शेड्यूल से। तो ये खबर थी कि उन्होंने मना कर दिया था। लेकिन अभी हाल ही में Kareena Kapoor का नाम sikandar movie से जुड़ गया है। इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी वो जल्द ही करने वाले हैं क्योंकि Kareena Kapoor ने स्क्रिप्ट सुन ली है और वो स्क्रिप्ट सुन ली है तो भाई वो पक्का है कि वो इस मूवी में काम करेंगी।
अब देखना ये होगा कि वो इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट कब तक करते हैं। और भाई salman khan और करीना, ये तो हमें पता ही है कि इन्होंने पहले कितनी ब्लॉकबस्टर मूवी में काम किया है। उसमें पहली मूवी है इनकी बजरंगी भाईजान, जो कितनी हिट हुई थी ये भी आपको पता है, वो हमारी फेवरेट मूवी है। दूसरी थी इनकी बॉडीगार्ड मूवी, उसमें भी आपको पता है कितना बेहतरीन इन्होंने एक्ट किया है, दोनों की केमिस्ट्री लोगों को कितनी पसंद आई थी। तो अब देखना ये होगा कि Kareena Kapoor और salman khan की केमिस्ट्री यहाँ पर क्या रंग दिखाती है sikandar मूवी में। और भाई साथ में रश्मिका मंदाना भी तो है यहाँ पर तड़का लगाने के लिए, तो तीन बड़े-बड़े स्टार्स हमें यहाँ पर दिख रहे हैं मूवी में। तो भाई देखते हैं अब क्या रंग लाती है ये मूवी। और salman khan भी अपनी एक्टिंग के लिए जाने जाते हैं और वो इसके ऊपर पूरा काम कर रहे हैं। इस फिल्म में जो एक्शन सीन्स होने वाले हैं उसके लिए वो अब कड़ी मेहनत कर रहे हैं, अ, वर्कआउट भी अपना वो नियमित रूप से कर रहे हैं। और फिल्म के मेकर्स ने ये पूरा ध्यान रखा है कि जब तक ज़रूरी नहीं होगा वो अपनी शूटिंग लोकेशन जो है उनको सीक्रेट ही रखेंगे, क्योंकि salman khan को जो धमकियां मिली है उनकी वजह से वो उसको थोड़ा सीक्रेट ही रखना चाहते हैं। और मुंबई और हैदराबाद में इसके कुछ सीन्स को अभी शूट करने की तैयारी चल रही है, जो इनके इम्पोर्टेंट सीन्स होने वाले हैं उनको लेकर। तो भाई अब अकीरा के बाद हिंदी सिनेमा में आठ साल बाद वापसी कर रहे हैं मुरुगादोस। तो भाई अब देखना ये होगा कि इनकी केमिस्ट्री क्या रंग लाती है, वो इस मूवी में क्या ट्विस्ट लेकर आते हैं, क्या इनका एक्शन सीन्स होने वाला है, क्योंकि इन्होंने प्रायोरिटी रखी है अपने एक्शन सीन्स को, जो उसकी कोरियोग्राफी है उस पर भी वो पहले से काम कर रहे हैं इस मूवी में। और इसके भाई प्रोड्यूसर है साजिद नाडियाडवाला, और भाई उनको तो आपने पता ही है उन्होंने कितनी हिट फिल्में दी हैं, जैसे कि किक हो गई है, मुझसे शादी करोगी, ऐसे ब्लॉकबस्टर मूवी में वो शामिल रहे हैं। तो अब देखना ये होगा कि इनकी ये मूवी कितनी हिट होती है, लोगों को कितनी पसंद आती है और इसकी स्टोरी क्या होने वाली है, क्योंकि सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि भाई इसकी और अपडेट्स हमें दो, इसका टीजर जल्दी से रिलीज़ करो और हमें बताओ कि ये मूवी कब रिलीज़ होने वाली है। और भाईजान की मूवी को तो यार कौन नहीं देखना चाहता, सभी लोग बड़े एक्साइटेड हैं। तो गाइज़ अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर कर देना और चैनल को Subscribe करना मत भूलना। धन्यवाद।